अलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश्वर तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि पेंट 3D में किसी इमेज के चारो और बॉर्डर कैसे बनाते हैं बहुत यह असान से स्टेप्स में समझेंगे तो देखें उसके लिए हमको जाना है उपर के रिबन में 2D शेप्स में इरहां 2D शेप्स इस पे क्लिक कर दीजे तो जब आप 2D शेप्स पे क्लिक करेंगे तो right side में आपको यह दिखिए कई शेप्स यहां पे दिखाई पड़ेंगे हमें इसमें square वाले shapes पे click करना है इस पे click करना है अब आप देखेंगे यह प्लस sign बन करके आ गया अब हम image के चारो और एक border देखिए ड्रा कर सकते हैं अब अगर आपको color change करना है border का तो यहां से आप color भी change कर सकते हैं यहां से चेंज कर सकते हैं यहां से तो यहां से आप thickness इसकी कम यह ज्यादा कर सकते हैं यहां से करे कर सकते हैं